बिहार के भागलपुर जिले के तातरपुर के गोलग हाट गड़हय मोहले में शोमवार सुबै टिंकू राय को उसके दोस्त प्रमोथ चोधरी ने पीट मिचा कुमार कर बुरी तरह जखमी कर दिया गड़ना के बाद मोहले के लोगों ने प्रमोथ को पकड़ने का प्रियास किया तो वे पास के एक जलकुम्भी भरे तलाब में खूद गया देखते ही देखते प्रमोट तलाब में समाने लगा किसी ने उसकी मदद नहीं की वे बचने के लिए जलकुम्भी के बीच हाथ पैर मारता रहा लेकिन जलकुम्भी में समाने के डर से कोई उसके पास नहीं आया तलाब में प्रमोट के डूपते ही वीडियो वाइरल होने के बाद तातर पुर पुलिस मौके पर पहुची लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी सोमवार को दिन भर प्रमोट के शव की तलास की गई लेकिन शव का पतान नहीं चल सका मंगलवार को SDRF की टीम जलकुम्भी हटा कर शव की तलास कर रही है दूसरी और प्रमोट द्वारा चाकु मारने से जख मी टिंकुराय का पेट फट गया और इंस्सेटाइन बाहर आ गई इंटेस्टाइन को कपड़े से बांध कर किसी तरह परीजन टिंकु को हस्पिटर ले गए डॉक्टर ने उसकी हालत नाजुक बताई है कुछ दिन पहले ही टिंकु जेल से निकला था उसे मोबाइल चोरी के केस में आदमपूर पलस ने जेल भेजा था प्रमोद और टिंकु दोनों एक ही मोहले के रहने वाले हैं टिंकु के भाई भोला राय ने बताया कि एक महिने पहले प्रमोद ने उसके घर से मोबाइल फोन चुरा लिया था मोबाइल चोरी कर भागते हुए प्रमोद को टिंकु के भाईयों ने देख लिया था सोमवार को प्रमोद दिखा तो टिंकु उसके घर मोबाइल मागने चला गया वहीं प्रमोद और उसके भाई सुबोध चौधरी ने मिलकर टिंकु के पेट में चाकु घोब दिया खून से लत्पा टिंकु को देख मोहले के लोग जमा हो गए और चाकु लेकर भागते हुए प्रमोद को पकड़ने का प्रियास किया तो वे वहाँ से भाग निकलिया कुछ घंटे बाद प्रमोद फिर मोहले में दिखा तो लोगों ने उसे खा देड़ा बचने के लिए उसने मोहले के जलकुम्भी भरे तलाब में ही चलांग लगा दी उसे तलाब की गहराई का पता नहीं था देखते ही देखती वे जलकुम्भी में समा गया करीब दो घंटे बाद तातर पुर पुलेस दो मजदूरों के साथ मोके पर पहुची दोनों मजदूरों ने रसी में जगडबान कर कई घंटों तक उसकी तलाश की लेकिन जलकुम्भी की मोटी परत होने के कारण उसका पता नहीं चल सका नेक्स्ट नाइट न्यूजरूम से ममता की रिपोर्ट